पेरेंट्स एक या दो बच्चे हैं, उस पर सारी उम्मीदों का बोझ लाद रखा है। इतनी उम्मीदें जो सपने आपके थे आपने थोप रखे हैं उन पे।
उस पर थोप दिए बच्चों पे, बिल्कुल।
जिस तरह से हमारा मध्यम वर्ग पीछे पड़ा हुआ है बच्चों के, मतलब आज की हालत तो यह है कि माँ बाप के होते हुए अधिकतर बच्चों को दुश्मनों की ज़रूरत ही नहीं है, वो पीछे पड़े हुए हैं और उस वजह से दिक्कत आ रही है।
हम्म हम्म हम्म।
यहाँ माँ बाप नहीं सुन रहे हैं, वहाँ टीचर नहीं सुनता।
वहाँ टीचर नहीं है। नमस्कार, आज हम यहाँ पर बात करेंगे कुमाऊं के सबसे बड़े डिग्री कॉलेज एमबीपीजी में मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट में Assistant Professor Dr Narendra Kumar Singh ji से। हम यहाँ पर बात करेंगे कि आज के एजुकेशन सिस्टम में पेरेंट्स का और टीचर्स का क्या योगदान होना चाहिए, कैसे पेरेंट्स और टीचर्स अपने एजुकेशन सिस्टम में अपना योगदान दे सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। जैसा हमने बैकग्राउंड आपका चेक किया तो आप अपने स्कूल टाइम पे जो है अपने फोर्थ फर्स्ट क्लास आप रहे हुए हैं, और वो भी उस टाइम पे जब आपका यूपी बोर्ड था, जब आपका सेकंड डिवीजन लाना बहुत बड़ी बात होती थी, आप उस टाइम पे जो है फर्स्ट आए हुए हैं। तो आप थोड़ा सा अपना पारिवारिक पृष्ठभूमि बताएंगे।
हाँ जी, हाँ सर, मेरा घर अल्मोड़ा ज़िले में जागेश्वर विधानसभा क्षेत्र में भनोली में है।
हम्म।
भनोली के पास एक गांव है तोक नीचे, ग्राम सभा भनोली हुआ।
ओके। हम्म।
और पिताजी प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक रहे, माताजी ने घर बार पूरा घर संभाला। और हम दो भाई बहन हैं, छोटी बहन है और मैं हूँ। पिताजी हमारे प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक तब बने जब मैं ठीक पाँच साल का था।
हम्म।
तो उसके बाद वो हम लोगों को लेके अलग अलग स्कूल्स में जहाँ रहे उन्होंने वहीं पढ़ाया।
हम्म।
तो मेरे पिता प्राथमिक विद्यालय चंपावत जिला है अब तो, तब पिथौरागढ़ ही था, तो तरकुली पड़ता है एरिया, काली नदी के किनारे, मैंने वहाँ से प्राथमिक शिक्षा शुरू की।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
शुरू के दो तीन साल वहाँ पढ़ाई की। उसके बाद पिथौरागढ़ ज़िले में जहाँ पर घाट है उससे ऊपर रामेश्वर मंदिर है, सरयू रामगंगा मिलती हैं, तो रामगंगा के जो पार है खूंटी वाला एरिया, उस एरिया में मैंने खूंटी से भी पढ़ा।
हम्म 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 हम्म।
ऊपर खड़कू भलिया है, चंद लोगों का गांव, आपने शायद उन्मुक्त चंद के नाम से सुना होगा, मैं वहाँ भी पढ़ा।
चल चल हाँ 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 अच्छा।
और उससे ऊपर एक गांव है ऊपर तोला, मैंने प्राथमिक शिक्षा यहाँ से ली।
ठीक है।
फिर ये आया दुबौला है वहीं पर, गंगोली हाट ब्लॉक में, पास में ही है, वहाँ से पढ़ाई की। दसवीं और बारहवीं मैंने जी ये केलाखेड़ा है रुद्रपुर ज़िले में, उधम सिंह नगर ज़िले में, और बाजपुर इंटर कॉलेज से बारहवीं किया।
अच्छा, ठीक है। हम्म।
बाकी कॉलेज की पढ़ाई बीएससी और एमएससी MBPG कॉलेज हल्द्वानी से किया था। 2001 में मैंने एमएससी किया यहाँ से।
हम्म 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 हम्म।
2003 में यूजीसी नेट जेआरएफ क्वालिफाई किया था। तो उस आधार पर 2004 में अप्लाई किया लोक सेवा आयोग के, तो उसी में पाँच में सिलेक्शन हुआ, तो मैं द्वाराहाट चले गया था।
ठीक है। हम्म हम्म हम्म
आपने नंबरों की बात की, देखिए उससे आकलन करना मुझे लगता बहुत उचित नहीं है। शायद मैं फिर भी औरों से बेहतर स्थिति में था। पिताजी ने बहुत सारा बाहर देखा हुआ था, तो जो मैंने नंबर लाया हूँ, उसके पीछे मेरे पिताजी की गाइडेंस, हमारे जो गुरुजन हैं, मतलब माता पिता का सहयोग और गुरुजनों का।
हम्म। हम्म, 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 हम्म।
हम तो केवल उस समय बच्चे हैं तो हमारा प्रयास क्या कहा जाए। पिता ने हमने बहुत चीज़ें सिखाई। जिस विद्यालय में भी वो रहे, तो जैसे मुझे वो अपने पहले विद्यालय में ले गए जब, तो क्लास वन से मैंने बीबीसी लगाना सीखा सीखा रेडियो पे।
अच्छा ठीक है, हाँ।
तो रोज़ सुबह साढ़े छः बजे और शाम को साढ़े सात बजे बीबीसी की न्यूज़ सर्विस हिंदी में मैंने लगानी है और एटलस लेके बैठ जाना है।
अच्छा।
उस समय मैं छोटा था तो जिस देश की न्यूज़ आएगी वो देश मुझे एटलस में ढूंढ के पिताजी को बताना है।
अच्छा।
मतलब मैं ये कहना चाह रहा था कि इस ये पेरेंटिंग के सेंस में है, जो हमारे साथी हमारी उम्र के हैं, बच्चों को समय देने की बात कर रहा हूँ मैं।
ठीक है। हम्म, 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 बिल्कुल। हम्म।
पिताजी लकड़ी के चूल्हे में वहीं पर खाना बनाते थे और मैं ये करता था।
काम।
मुझे याद है एक दिन ऐसा हुआ कि वेस्ट इंडीज़ की न्यूज़ आई, मैच आया वेस्ट इंडीज़। अब मैं ढूंढता रहा, मुझे वेस्ट इंडीज़ नाम का कोई देश मिला ही नहीं।
हम्म, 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 हम्म,
अब एक्चुअली वेस्ट इंडीज़ कोई देश है ही नहीं, वो कैरेबियन आइलैंड्स हैं बहुत सारे और वो पॉलिटिकली अलग अलग हैं और क्रिकेट टीम एक ही भेजते हैं, लेकिन ऐसा मेरे पिता को भी नहीं पता था।
हम्म, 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 हम्म,
तो अगले दिन वो वहाँ से तरकुली से रियासी तीन चार किलोमीटर दूर था, वहाँ एक जूनियर हाई स्कूल में गए, टीचर से पूछा, उन्होंने किसी गुरुजी ने बताया होगा, तब वो आए और उसके बाद वो बातचीत मेरे साथ भी शेयर की, स्कूल के बाकी बच्चों के साथ भी।
ठीक है। हम्म।
दूसरा भेदभाव नहीं किया कभी, मतलब मैं शिक्षक का पुत्र हूँ, इस आधार पर मैंने हमेशा ज़्यादा मार खाई है।
अच्छा ठीक है, हाँ।
अप, मतलब उनका ये क्लियर कट था कि भाई बाकी बच्चे जो हैं उनके माता पिता इतने जागरूक नहीं हैं, तेरे पिता ने तो तुझे सब बताया, उसके बावजूद तू अगर नहीं कर पा रहा है तो तुझे ज़्यादा दंड मिलेगा।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म,
तो मुझे लगता है ये उस दौर में क्लास वन में मुझे 25 तक की टेबल याद थी पहाड़े।
ठीक है।
अच्छा अब नहीं है, हाँ अब अब 20 तक ही आते हैं क्योंकि ज़रूरत ही नहीं पड़ी।
हम्म, ठीक। ठीक है, जरूरत ही नहीं है, हाँ।
तब 25 तक के मुझे पहाड़े आते थे, अद्धा, पौवा, डेढ़ो, ढाम, सवैया, मतलब ये आधे की टेबल, पाव भर की, सवा की, डेढ़ ही, ढाई की, ये सब पढ़ाए जाते थे।
अच्छा ये सब। हम्म। हम्म, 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 हम्म।
और गिनती अगर होगी तो वो जैसे ना 95 बोलना है तो पाँच इकाई नौ दहाई बोलेंगे, तब पिचानवे बोलेंगे।
अच्छा अच्छा ठीक है।
ये और सबसे ज़्यादा उस पीढ़ी का जोर रहता था लिखने पे, राइटिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए।
हम्म, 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 हम्म।
ये सब होने के बावजूद मुझे मेरे ही पिता ने क्लास वन में फेल किया।
अच्छा ठीक है।
उनका ये कहना था कि अभी इतनी मैच्योरिटी नहीं है कि ये दो में भेजा जाए।
हम्म, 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 हम्म।
अब मैं ये आज से सोच रहा हूँ जो आज चल रहा है,
हम्म।
बात गुणवत्ता की है ना, मतलब आप ये सब क्यों कर रहे हैं इतना प्रयास?
हाँ।
आप चाहते ही होंगे ना गुणवत्ता सुधरे।
हम्म।
तो मैं तब कह रहा हूँ कि जो कुछ मेरा आउटपुट दिख रहा है ना, उसमें नींव के पत्थर क्या बाकी सारे पत्थर भी और ही लोट थे।
बिल्कुल। हम्म।
मैं तो बहुत छोटा माध्यम था।
बिल्कुल। सर, जैसे अभी हम यहाँ पे पेरेंटिंग की बात कर रहे थे, तो आज के माहौल में और पहले के माहौल में आपको क्या डिफरेंस लगता है?
आ, सर ऐसा है ना, हमारी पीढ़ी या हमसे पहले वाली पीढ़ी में बच्चे के ज्ञान के स्रोत क्या थे, आप ये समझिए।
हम्म।
उसको नॉलेज या ज्ञान कहाँ कहाँ से मिल सकता था? माता पिता से,
हम्म।
टीचर्स के माध्यम से, और या कुछ दोस्त, सीनियर, जो भी पीयर ग्रुप होता है, यही हुआ मतलब।
हम्म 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 हम्म। बिल्कुल।
और बाकी इससे ज़्यादा है तो किताबें पढ़ते थे।
ठीक है।
अब इंटरनेट के दौर में आपको, आप सबसे पहले क्या ढूंढते हैं? कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, ये वो जनरेशन है जो गूगल पे डिपेंडेंट है पूरी तरह।
गूगल के थ्रू। हम्म हम्म। ठीक है। हम्म हम्म हम्म।
तो ज्ञान के स्रोतों पे निर्भरता कम हो गई, बाकी जो परंपरागत स्रोत थे।
हम्म, ठीक है।
लेकिन ये तो ज्ञान पे हुआ ना।
हम्म।
एक चीज सिखा सकते हैं पेरेंट्स और टीचर चाहें तो, एथिक्स।
एथिक्स, बिल्कुल। हम्म।
केवल क्वेश्चंस के आंसर देने से मतलब सारी चीज़ें सॉल्व नहीं होंगी।
हम्म।
आपको अगर मैं बहुत सारे सवालों के जवाब दे दूं अच्छे तरीके से, तो आप ये मत सोचिएगा कि मैं बेहतर इंसान हूं।
हम्म हम्म हम्म।
एक्चुअली इससे ज़्यादा अच्छे आंसर तो गूगल दे ही रहा है
बिल्कुल। हम्म हम्म।
ना, तो आप उसे बेहतर इंसान या ऐसा कुछ नहीं मानते, वो एब्सोल्यूट चीज़ है।
हाँ।
तो केवल सब्जेक्ट नॉलेज महत्वपूर्ण नहीं है। जैसा कि हम नॉलेज के लिए तो हम कर लेंगे गूगल को और सारी चीज़ें, लेकिन इंसान बनने की जब बात आएगी तो आप पुरानी पीढ़ियों को और नई पीढ़ियों में अंतर महसूस करते होंगे।
हम्म। हम्म हम्म।
तो यहाँ पर पेरेंट्स का रोल ज़्यादा बड़ा हो गया है और टीचर्स का भी।
हम्म।
हम एक त्रिभुज पे हैं, एक में बच्चा है, एट शीर्ष वर्टेक्स पे, एक तरफ पेरेंट्स हैं और एक तरफ टीचर हैं।
ठीक है। टीचर, ठीक है।
कोई भी साइड अगर गड़बड़ा रही है तो आप ये समझिए कोलैप्स हो जाएगा सिस्टम, हो भी रहा है काफ़ी हद तक।
हम्म। ठीक है।
आप ये देखिए, जो बच्चे कई जगह पर अपराध करते हुए पाए जाते हैं वो अच्छे खासे स्मार्ट हैं, उनकी नॉलेज बहुत है।
हम्म।
नैतिकता का जो है ना, जो मानव बनाने में जरूरी था, वो हिस्सा गायब होते जा रहा बहुत तेजी से।
हम्म हम्म। हम्म।
तो इसलिए जब आपने पेरेंटिंग पे बात की तो मेरे पिता ने हमें किसी भी तरह से छूट नहीं दी टीचर का बेटा होने का।
ठीक है।
मैंने आपको बताया था, उन्होंने जहाँ जहाँ वो उन्होंने शिक्षक के तौर पर काम किया, वहाँ के कई लोग मुझे आज भी मिलते हैं।
हम्म।
कुछ लोग यहाँ लालकुआं के पास बिंदु हत्ता में रहते हैं, कुछ कुछ हल्द्वानी भी हैं।
ठीक है।
और मैं पहाड़ भी जाता हूँ तो हाल ही में जिनके यहाँ रहता था वहाँ अभी मई के महीने में ही मैं गया था तो मिलने दुबौला में, तो चौंतीस साल के बाद गया उसमें।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
मुझे याद है आठवीं के बाद जब मैं उस दिन घर से वहाँ से निकला उनके घर से, बोरा जी थे, तो उन्होंने मुझसे एक लाइन कही आते समय कि बेटा 500 भैंसों के बीच में अगर एक गाय का बछड़ा चले जाएगा ना, तब भी वो अमाई कहेगा, वाई नहीं करेगा।
<laughs> ठीक है, मैं मैं समझ गया, मैं मैं समझ गया हाँ।
मतलब मेटाफर है, आप उसका मीनिंग समझिए, मीनिंग समझिएगा। तो पेरेंटिंग के लिए सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, मतलब आपका बच्चा है तो उसे भी हम गाइड करेंगे।
हम्म।
गांव के जो जीवन का जो हिस्सा था उसमें तो मैं मैं जिस रूप में हूँ उसमें कईयों ने मुझे ढाला होगा, बहुतों का रोल रहा होगा।
हम्म बिल्कुल। हम्म।
अब वो सोनली एक पेरेंट है, उन्हीं की जिम्मेदारी है, बाकियों को कोई मतलब नहीं है।
नहीं है, ठीक है।
इट्स ये समझ रहे हैं।
हम्म। हाँ।
तो पेरेंटिंग का एक अंतर तो ये दिक्कत होती है। संयुक्त परिवार टूटे, बड़े परिवारों में आपने देखा होगा कि उस दौर में बच्चे आसानी से पल जाते थे।
हम्म।
कई बहुएं हैं परिवार में, बच्चे पैदा हो रहे हैं, वो ठीक है, बाकी पलने के लिए बहुत एक ग्रुप है पूरा।
ठीक है, उसके दादी है, नानी, बहुत सारे चाची लोग बहुत सारे हैं।
तो सामाजिक इंटरेक्शन है।
हम्म।
मुझे ये पता है कि मैं कुछ भी गलत करूंगा पूरे गांव में कोई भी मेरी शिकायत घर में कर सकता है, मुझे डांट सकता है, और कभी ज़्यादा बड़ी गलती थी तो पीट भी सकता है पूरे गांव में।
हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म।
आज आज तो परिवार में हाथ लगा के देखे कोई,
हम्म। <laughs> हाँ बिल्कुल।
या तो बच्चा अकड़ जाएगा या उसका माँ बाप अकड़ जाएगा।
हम्म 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 हम्म,
गलती की तो टीचर्स भी पीटेंगे, फिर घर वालों को पता लगा तो और भी पीटोगे।
बिल्कुल। हम्म।
आज टीचर हाथ लगा के दिखा दे
हाँ बिल्कुल, हाँ बोल जोर से नहीं बोल सकता वो, हाथ लगाना तो दूर की बात है।
कहीं पर भी। मैं शिक्षक होने के नाते खुद महसूस करता हूँ।
हाँ हाँ बिल्कुल।
मुझे अभी भी याद है, एक लड़का था खूंटी गांव में, और उसके दादाजी ने उसे बिगाड़ रखा था। तो अब वो लाए उसे स्कूल में। पहले ही दिन पिताजी ने उसको कुछ काम दिया, डांटा, उसने कुछ बोल दिया उल्टा।
हम्म
पिताजी ने दो डंडे लगा दिए। उसने खूब सारी गालियां दी पिताजी को और उठाए एक पत्थर।
हम्म हम्म हम्म, अच्छा।
छोटा बच्चा है तो उसके पत्थर से तो पिताजी बच ही गए, लेकिन उसके बाद पिताजी ने डंडा पकड़ा और उसे पीटते हुए स्कूल से घर पहुंचा दिया।
ठीक है। हाँ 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 हाँ, अच्छा हाँ।
सितंबर 99 में पिताजी की डेथ हुई। उसके कुछ समय के बाद उस लड़के की नौकरी उत्तराखंड पुलिस में है, अभी रुद्रपुर में हो।
अच्छा ठीक है। हम्म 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 हम्म,
जब नौकरी लगी, वो लड़का मिठाई का डब्बा लेके हमारे घर आया।
अच्छा।
तो उसने मेरी माँ से कहा कि ये नौकरी ना ताऊ जी ने दिलाई है, मेरे पिता ने, क्योंकि उस दिन अगर उन्होंने नहीं किया होता ऐसा,
अच्छा। ठीक है। हम्म।
वो पूरे गांव में मेरे पिता पूरे गांव के साथ जुड़े रहते थे, लोगों के साथ बातचीत। मेरे ख्याल से उस गांव के जहाँ जहाँ वो रहे अधिकतर चिट्ठियाँ मेरे पिता ने लिखी, क्योंकि अधिकतर लोगों के बेटे, पति, भाई सब बड़े शहरों में या आर्मी में या बाहर रहते थे।
अच्छा।
तो चिट्ठियाँ लिखते लिखने से लेके लोगों को समझाना, गाइडिंग, एक टीचर के तौर पर उन्होंने ना बहुत बेहतरीन रोल मॉडल पेश किया।
हम्म। हम्म।
प्रयास है हमारा भी, तो वो पेरेंटिंग हो, टीचिंग हो, वो मतलब एक कॉम्बो पैक कह सकते हैं पूरा पिता का जो था।
हम्म हम्म ठीक है। हम्म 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 चलिए।
वही प्रयास हमारी भी कोशिश है कि आप कितना निभा पाते हैं तो वक्त बताएगा।
जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया सर, आपसे बातें करके बहुत यहाँ पे अच्छा लग रहा है। अब थोड़ा सा जैसे आपने यहाँ पे तीन हमको सिस्टम बताए, एक तो खुद स्टूडेंट है, एक उसके पेरेंट्स हैं और एक टीचर है। तो टीचर के साथ उसका पूरा एजुकेशन सिस्टम जो है वो आपका जुड़ा हुआ है। आज जैसे आप कह रहे हैं कि हमारे पास नॉलेज के सोर्सेज बहुत ज़्यादा हैं, फिर भी अगर एक हम रिपोर्ट देखें, एग्जैक्ट रिपोर्ट मेरे को नहीं पता है, लेकिन उसमें जो बच्चे की बौद्धिक क्षमता है वो आपका कम हो गई है, वो अभी पढ़ नहीं पा रहा है, या जो अगर हम कहें कि वो इंटरमीडिएट के बाद जब वो हायर स्कूल हायर एजुकेशन में जाता है तो वहाँ पे ड्रॉप आउट बहुत ज़्यादा है। तो उसके पीछे आप क्या कारण मानते हैं यहाँ पे? और स्पेशली अगर हम बात करें आपके सब्जेक्ट में मैथमेटिक्स का तो डर बैठा हुआ है कि भैया मैथ्स जिसने नहीं लेनी है, पहले से ही डर लगा हुआ है लोगों को।
बहुत है। नहीं, हमारा तो सब्जेक्ट भी खलनायक और हम टीचर भी खलनायक, हम दोनों ही विलेन हुए।
हाँ हाँ बिल्कुल। हाँ हाँ।
देखिए, मैथ्स पहले भी लोग पढ़ते ही थे, आज भी पढ़ ही रहे हैं, भविष्य में भी पढ़ेंगे।
हम्म। हम्म।
पहली बात तो यह है ना कि टीचर्स जो लोग बनते हैं वो बाई चॉइस बनते तो अच्छा रहता।
ठीक है। हम्म।
बच्चे को नहीं आ रहा है क्लास में ना, हर एक का लर्निंग पेस अलग होता है।
हम्म हम्म।
मतलब कुछ लोगों को जल्दी समझ में आती हैं, कुछ को आराम से थोड़ा देर में आती है।
ठीक है। हाँ। हम्म।
अगर टीचर उसको पकड़ ले जो सबसे कमज़ोर बच्चा है कि यार इन्हें समझाना है, तो बाकी तो समझ ही लेंगे, थोड़ा आराम से समझाना है।
हम्म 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 हम्म।
मैंने कई बार महसूस किया है कि टीचर की स्पीड अगर ज़्यादा हो जाती थी तो फिर वो मेरी स्थिति ऐसी हो जाती थी जैसे बस छूट गई ना, तो मैं बस के पीछे दौड़ के बस में नहीं चढ़ने वाला, मैं बैठ जाऊंगा, हो गया, अब अब जाने दो बस को, तो बस तो गई।
हम्म। ठीक है। हाँ ठीक है। ठीक है हाँ।
और मुझे लगता है ये अधिकतर बच्चों के साथ है कि एक बार टीचर के पेस के साथ वो नहीं चल पाते, वो बैठ जाते हैं, वो बस दौड़ के पकड़ने की कोशिश नहीं करते।
फिर से मिलते ही नहीं हैं।
और ना ही टीचर ऐसा कर रहा है कि बस को रोक ले
बस रोक ले बिल्कुल। हम्म हम्म।
ना, और नहीं कर रहे हैं।
बहुत सही कहा हाँ।
टीचर के ऊपर भी कई फैक्टर होंगे, शायद मैं उन्हें पूरा दोषी नहीं मानता, सिलेबस पूरा करना है, सिस्टम का प्रेशर है, बहुत सारी चीज़ें होंगी, होता होगा, हाँ कई फैक्टर होंगे, लेकिन हमारी प्राथमिक जिम्मेदारी बच्चों के लिए है।
ठीक है उसके वो हाँ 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 हम्म। अन्य काम भी हैं, चुनाव में सबकी ड्यूटी लगी है। हाँ बहुत सारे फैक्टर हैं हाँ। बिल्कुल। हम्म।
अगर मैं इस बात को मैंने महसूस किया है, हम तो जहाँ भी गए पढ़ाया हमारे सब्जेक्ट में, और बच्चे हमेशा लगभग पूरे ही आए क्लास में, क्योंकि जब समझ में आ रहा है।
हम्म।
और दूसरा एक अपनेपन का व्यवहार,
हम्म।
बच्चों को ना कोई सुनने को तैयार नहीं है।
हम्म हम्म।
इस लाइन को ध्यान से समझिएगा।
हम्म हम्म।
बच्चे कहना चाहते हैं, मैंने गौर किया है, वो बताना चाहते हैं, सुनने का टाइम नहीं है पेरेंट्स के पास।
हम्म। हम्म।
आप प्यार से सुन लो ना एक बार वो क्या कह रहे हैं।
हम्म।
अब क्या है कि आज आपने किसी और व्यस्तता की वजह से नहीं सुना, कल कोई दूसरा कारण, कल परसों तीसरा कारण होगा क्या लास्ट में? कुछ दिनों बाद वो आपसे ना फॉर्मल बातचीत ही करेंगे, जो कि अधिकतर घरों में होता है।
ठीक है। हम्म, आजकल हो रहा है, हाँ।
फॉर्मल बातचीत, बस मुझे वहाँ जाना है, पैसा चाहिए, ये चाहिए, मैंने खाना खा ले, ये कोई बात थोड़ी होती है। दो दोस्तों में जैसी बातचीत होती है, और एज अ टीचर के साथ ऐसा रिश्ता हो जाए तो
हम्म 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 हम्म।
तो मुझे इस बात की खुशी है कि अधिकतर बच्चों के साथ आत्मीय संबंध मेरे हमेशा रहे।
हम्म।
अच्छा, वो ये जानते हैं कि मैं जहाँ पर काम लेना होगा वहाँ सख्ती के साथ पूरा ले लूँगा, बाद में वहाँ छूट नहीं मिलेगी।
ठीक है।
जैसे अगर परीक्षा ड्यूटी में मेरे बच्चे, मेरे छात्र ही उस कमरे में हैं, तो उन्हें पता है अब गर्दन घुमाने की परमिशन भी नहीं मिलनी, लेकिन वो कभी बुरा नहीं मानेंगे।
हम्म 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 हम्म। ठीक है।
क्लास में वो जानते हैं कि सर को आप कहिए कि सर आज सबको चाय पीनी है पूरी क्लास को, ठीक है यार बैठो थोड़ी देर पहले पढ़ लेते हैं फिर चाय पियेंगे बैठ के।
ठीक है।
आप एक बार कह के तो देखिए,
हम्म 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 हम्म,
मैंने चेयर के देखा है इसलिए कह रहा हूँ कि अच्छा सब कितने लोग हो, कितने लोग चाय पियेंगे, कितने, अच्छा जो चाय नहीं पियेंगे वो क्या पियेंगे बताओ, मैं मंगाता हूँ लेकिन बैठ के पियेंगे आराम से।
ठीक है। ठीक है।
ये जो इनफॉर्मल सेशन है, बातचीत है ना, ये रिश्तों की जान है।
हम्म।
लोग कहते हैं कि एमबीपीजी में बच्चे ऐसे हैं, लेकिन मुझे तो बहुत प्यार मिला है।
हम्म।
मैं खुद भी छात्र रहा हूँ लेकिन बहुत प्यार मिला है। तो ये पहला फैक्टर था जो आपने अभी कहा कि बच्चे ऐसा कर रहे हैं।
ठीक है। हम्म।
दूसरा, पेरेंटिंग तो बहुत ही बड़ा इश्यू है, अपने आप में उस पर बात की जा सकती है।
वो बहुत बड़ा, हाँ।
पेरेंट्स एक या दो बच्चे हैं, उस पर सारी उम्मीदों का बोझ लाद रखा है, उसको डॉक्टर या इंजीनियर बनाना है।
हम्म।
आप ये देख रहे होंगे कोटा जो है वो कभी इंजीनियर्स या डॉक्टर्स के लिए था, अब वो सुसाइड के लिए होने लग गया।
सुसाइड के लिए, बिल्कुल। हम्म।
मैंने खुद देखा है, बहुत सारे परिचितों के बच्चों को देखा है जिनको 20 साल 22 साल की एज में डिप्रेशन की दवाइयाँ लेते हुए देखा है मैंने।
हम्म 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 हम्म।
आप बच्चे को खोने की स्थिति में आते हैं, इतनी उम्मीदें, जो सपने आपके थे आपने थोप रखे हैं उन पे।
हम्म। उस पर थोप दिए बच्चों पे, बिल्कुल।
अगर कोई नेचुरली बनना चाहता है इंजीनियर, कोई बुरी बात थोड़ी है, लेकिन जिस तरह से हमारा मध्यम वर्ग पीछे पड़ा हुआ है बच्चों के, मतलब आज की हालत तो यह है कि माँ बाप के होते हुए अधिकतर बच्चों को दुश्मनों की जरूरत ही नहीं है,
हम्म। हम्म। बिल्कुल सही कह रहे हैं। हम्म।
वो पीछे पड़े हुए हैं और उस वजह से दिक्कत आ रही है।
हम्म।
यहाँ माँ बाप नहीं सुन रहे हैं, वहाँ टीचर नहीं सुनता।
वहाँ टीचर नहीं है। हम्म, किसको?
आप उनको ना दोष मत दीजिए।
हम्म।
जिन परिवारों में आज भी बच्चों के साथ बहुत बेहतरीन संबंध है माँ बाप के, बहुत प्यार भरे आत्मीय संबंध है और टीचर्स डे। मैं अभी भी कहता हूँ बच्चे गलत नहीं जाएंगे।
हम्म।
और लोग कहते हैं कि बच्चों को सुधारना है, उनको ये करना है, मेरी समझ में आया है उससे ज़्यादा माँ बाप को सुधारना है, टीचर को सुधारना है। बच्चे उतने गलत नहीं रहे अभी भी।
बहुत बढ़िया। हम्म, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।